अवैध खनन मामले में ईडी की कार्रवाई तेज हो गई है। इस मामले में अब Sahibganj DC को ईडी ने तलब किया है। डीसी रामनिवास यादव ईडी दफ्तर पहुंच चुके हैं, पूछताछ उनसे की जा रही है और इसी को लेकर न्यूज स्टेट संवाददाता सूरज कुमार ने जायजा लिया है, देखिए।
सौ करोड़ से भी ज्यादा अवैध खनन के आरोपी पंकज मिश्रा के करीबी कहे जाने वाले साहिबगंज के डीसी को ईडी ने तलब करके आज के तारीख निर्धारित करके पूछताछ के लिए बुलाया गया था। फिलहाल रामनिवास यादव यहां पर पहुंच चुके हैं, उनसे अब ईडी के अधिकारी पूछताछ करेंगे। जाहिर तौर पर रामनिवास यादव के ऊपर जो आरोप लगे हैं उसमें यह कहा जा रहा है कि ये पंकज मिश्रा के काफ़ी करीबी माने जाते हैं और पंकज ही मिश्रा नहीं बल्कि उनके और दो अन्य सहयोगी की खास तौर पर यह बहुत ही करीबी माने जाते थे। इसी मामले को लेकर ईडी ने पूछताछ के लिए समन जारी करी है।
और इसी खबर पर ज्यादा जानकारी के लिए संवाददाता सूरज हमारे साथ जुड़ गए हैं। सूरज का रुख कर लेते हैं। सूरज, देखिए एक घंटे से ज्यादा का समय हो चुका है, पूछताछ अब भी जारी है लगातार ईडी के दफ्तर में डीसी रामनिवास यादव से। फिलहाल क्या कुछ अपडेट है?
बिल्कुल देखिए, रामनिवास यादव से पूछताछ जारी है, लगभग सवा घंटे का वक्त हो चुका है और लगातार ईडी का अधिकारी रामनिवास यादव से पूछताछ कर रही है। ऐसे कई मामले हैं, चाहे वो एक हजार करोड़ के अवैध माइनिंग का मामला हो या फिर पंकज मिश्रा के करीबी माने जाने वाले रामनिवास यादव हो या फिर अभी हाल के दिनों में जिस तरह से न्यायिक हिरासत के दौरान पंकज मिश्रा ने लगभग तीन सौ फोन कॉल्स किए थे, उसमें कुछ डेटा और कुछ जो सबूत थे वो ये पता चला था कि रामनिवास यादव से पंकज मिश्रा न्यायिक हिरासत के दौरान संपर्क में थे।
हम्म
तो ऐसे कई तथ्य और ऐसे कई सबूत ईडी को हाथ लगे हैं और इसी सबूत के आलोक में ईडी ने रामनिवास यादव को सम्मन जारी करके आज की तारीख निर्धारित करके पूछताछ के लिए बुलाया था।
हम्म हम्म हम्म
देखिए ये ये वही ईडी कार्यालय है, क्षेत्रीय कार्यालय है, जहां पर रामनिवास यादव को ईडी ने तलब करके आज के तारीख निर्धारित करके थोड़ी देर पहले बुलाया था। फिलहाल इसी दफ्तर के अंदर में रामनिवास यादव से ईडी के अधिकारी पूछताछ कर रहे हैं।
जी
कहा यह जा रहा है कि ये पूछताछ देर रात तक भी हो सकती है, क्योंकि इससे पहले भी आपने देखा कि सत्रह नवंबर को इसी मामले में मुख्यमंत्री को भी ईडी ने सम्मन जारी करके पूछताछ के लिए बुलाया था। इसके अलावा लगातार अवैध माइनिंग के आरोप में इसे कई लोग हैं, चाहे वो पूजा सिंघल हो, मुख्यमंत्री हेमंत सोरेन हो या फिर उनके विधायक प्रतिनिधि पंकज मिश्रा हो या फिर साहिबगंज के डीसी हो या फिर साहिबगंज के डीएमओ हो, ऐसे कई अधिकारियों को ईडी ने तलब किया है और लगातार सबसे पूछताछ जारी है। मुख्यमंत्री से भी लगभग दस घंटे के दस घंटे तक ईडी के अधिकारियों ने पूछताछ किया था, क्योंकि यह मामला काफी सेंसिटिव और काफी बड़े मामला ये बताया जा रहा है।
बिल्कुल
लगभग एक हजार करोड़ से भी ज्यादा का यह मामला है, जो कि दो हजार बीस अप्रैल दो हज़ार बीस के दो हज़ार बीस अप्रैल में यह शुरुआत हुई थी और दो हज़ार बाईस तक अगर हम बात करें तो इन दो सालों में लगभग एक हजार करोड़ से भी ज्यादा की यहाँ पे अवैध माइनिंग हुई थी और इसी अवैध माइनिंग के आरोप में ये सभी लोग आए हुए थे और इसी आलोक में ईडी ने लगातार सम्मन जारी करके एक के एक लगातार एक दूसरे को सम्मन जारी करके पूछताछ के लिए यहाँ पर बुलाई है।
बिल्कुल जी हम्म हम्म
हालांकि देखिए आज जो तारीख निर्धारित की गई है वो Sahibganj DC का है, रामनिवास यादव का है।
हम्म
अब ये देखना कि पूछताछ के दौरान क्या कुछ और खुलासे करते हैं Sahibganj DC. शिवानी।
चलिए, बहुत शुक्रिया सूरज आपका इन तमाम जानकारियों के लिए।